हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope सब लोग सुरक्षित होंगे अपने घरों में, इस कोरोना के चक्कर से बचे हुए होंगे। बहुत दिन हो गए थे वीडियो डाले हुए, तो सोचा ट्यूटोरियल्स को आगे बढ़ाते हैं। तो लास्ट वीडियो में जैसे हम लोगों ने ब्रेक और ऑफसेट कवर किया था, इस वीडियो में हम लोग ट्रिम और एक्सटेंड कवर करने जा रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस ट्रिम और एक्सटेंड। ऐसा नहीं है कि सिर्फ AutoCAD के लिए, आगे फ्यूचर में थ्री डी एस मैक्स करेंगे उसके लिए भी, सॉलिडवर्क्स करेंगे उसमें भी, ट्रिम और एक्सटेंड के बिना ड्राइंग्स बनती ही नहीं है। तो चलिए अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते हैं। जिन लोगों ने अभी भी मेरा चैनल ज्वाइन किया है मैं उन्हें बता दूं, मैं हूं आपका दोस्त, आपका सहयोगी इस पूरे सीरीज़ के लिए, और मेरा नाम है भव्य करवल और मैं हूं WIZCRAFTER से। तो चलिए स्क्रीन पे देखते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि इसका भी एक ट्यूटोरियल बना हुआ है। The alias of the trim command is T R enter, alias of the extend command is E X enter. Trim guys होता क्या है, नाम से स्पेसिफाई हो रहा है, किसी भी चीज़ को ट्रिम करना है। सपोज करते हैं जैसे यहाँ पे हमारा एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है और हमें इसमें ये डोर है, डोर की यहाँ पे लाइन को ट्रिम करना है और ट्रिम करने के बाद वो कुछ इस शेप में आ जाएगी। तो ये कैसे होगा ये हम अभी देखते हैं। दूसरे वाले में देखते हैं तो यहाँ पे हम लोगों ने रेफरेंस के लिए वन और टू पॉइंट्स की लाइन को लिया हुआ है और थ्री फोर को हम लोग ट्रिम करना चाहते हैं, तो ये कैसे होगा ये देखते हैं। नीचे देखते हैं कि ये आउटर वाली लाइन्स जो हैं ये फ्री हैंड कैसे ट्रिम होंगी, ये सब देखते हैं। सो गाइस, Trim Command मिलती कहाँ है? अगर आप मॉडिफाई बार में देखेंगे तो ये रहा ट्रिम, इस पर क्लिक करेंगे ट्रिम और एक्सटेंड दोनों कमांड आती है। ट्रिम का एलियास होता है टी आर एंटर, एक्सटेंड का एलियास होता है E X enter. So guys, trim के लिए आप क्या करेंगे, आप नीचे लिखेंगे T R enter. T R enter करते ही नीचे बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। अभी से पहले वाले वर्जन में अगर 2020 की मैं बात करूं या 2019 की मैं बात करूं तो ये नहीं होता था। उसमें क्या होता था, जैसे ही आप टी आर करके एंटर करेंगे, एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट था, जैसे ही टी आर करके एंटर करते हैं वो आपको कहेगा कटिंग एजेस को सिलेक्ट करने के लिए, बट इस वाले वर्जन में फ्री हैंड कर दिया है। वहाँ के केस में जब तक लाइन इंटरसेक्ट नहीं होती थी ट्रिम नहीं होता था, पर यहाँ पे इंटरसेक्ट हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता गाइस, ट्रिम हो जाता है। लेटेस्ट वर्जन की एक खासियत है। तो देखते हैं गाइस कैसे हो रहा है। तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, अगर मेरे को इसको ट्रिम करना है तो अभी क्या है केस में आप यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करते हैं तो देखेंगे ये लाइन इस लाइन से भी इंटरसेक्ट हो रही है और इस लाइन से भी इंटरसेक्ट हो रही है, इसलिए ईजिली ट्रिम हो रही है, डबल एंटर करने की जरूरत नहीं है। या फिर आप डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये जो अपनी लाइन है, जो एक फेंस आ रहा है, ये जिस जिसको क्रॉस कर रहा है वो भी ट्रिम हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ से ऐसे करके ट्रिम कर दूँ या यहाँ से ऐसे करके ट्रिम कर दूँ, मैं किसी सब ऑप्शंस में नहीं गया हूँ गाइस, तो ये ईजिली ट्रिम हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं दोनों लाइनें ट्रिम हो गई हैं। पर अगर हम सब ऑप्शंस की बात करते हैं तो पहला जो सब ऑप्शन आ रहा है वो आ रहा है कटिंग एजेस का सब ऑप्शन। तो कटिंग एजेस का सब ऑप्शन को कैसे यूज़ करना है, वापस बाहर जाते हैं, टी आर करके एंटर करते हैं, नीचे ऑप्शन आ रहा है कटिंग एजेस, जिसका एलियास क्या है कटिंग एजेस का guys, yes you are right, capital में टी लिखा हुआ है तो टी एंटर कर देंगे या फिर क्लिक भी कर सकते हैं। जैसे टी एंटर करेंगे वो कहेगा सिलेक्ट ऑब्जेक्ट्स, एक या एक से ज़्यादा। तो आपने इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, वो आपसे पूछ रहा है कौन सा ऑब्जेक्ट, मैं कहता हूँ ये लाइन वाला ऑब्जेक्ट, आपने इसको सिलेक्ट किया, हमने कहा लाइन वाला ऑब्जेक्ट, हमने इसको सिलेक्ट किया, हमने इसको सिलेक्ट किया, हमने चारों को सिलेक्ट कर लिया है। Then हम एंटर करते हैं। Then जिसको हम क्लिक करेंगे, सपोज इसको क्लिक करूंगा तो पूरी लाइन को ट्रिम करेगा, इसको क्लिक करूंगा तो पूरी लाइन को ट्रिम करेगा। कहने का मतलब था guys, with reference of this one and two इसने इन दो लाइन्स को ट्रिम कर दिया। यही चीज़ अगर हम नॉर्मल भी करते तो हो जाती, बट हमने, हम लोगों ने एक रेफरेंस ले लिया कि हमें वहीं तक ही ट्रिम करना है। अब सपोज करते हैं इस वाले का एग्जाम्पल लेते हैं, अगर मेरे को इसको Trim करना है और मेरे को इसको रेफरेंस लेना है तो मैं टी आर एंटर करूँगा, मैं टी एंटर करूँगा, मैं ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा और then इसके बाद अगर मैं इसको Trim करूँगा तो ये पूरी पूरी लाइन Trim होगी अंदर की, उसका कहीं से भी इंटरसेक्शन आ रहा हो, ये मैंने फ्री हैंड किया है तो आप इजीली उनको Trim कर सकते हैं। देख पा रहे हैं Trim हो गया है। यही केस अगर हम लोग कंट्रोल जेड कर देते हैं, दोबारा देखते हैं, टी आर एंटर करते हैं और अब मैंने यहाँ पे लेफ़्ट क्लिक किया है और पेंसिल की तरह अपने माउस को, अपने क्रॉस हेयर को मैं मूव कर रहा हूँ लाइंस के रिस्पेक्ट में, जहाँ जहाँ से वो पास हो रहा है, जैसे ही मैं इसको छोड़ूंगा वो उस लाइंस को Trim कर देगा। देख पा रहे हैं गाइस, ईजिली Trim हो गया है। तो Trim करना it's not an difficult task, बहुत टिपिकल नहीं है, बहुत आसानी से Trim हो जाता है। जैसे इधर देखते हैं, टी आर एंटर करते हैं और मैंने यहाँ से क्लिक करना शुरू किया तो मैं ऐसे करके Trim को किसी को भी Trim कर सकता हूँ। पुराने वर्जन में क्या होता था गाइस, ये दो लाइन Trim नहीं होती थी क्योंकि दोनों आपस में इंटरसेक्ट नहीं हो रही थी, ये सिंगल एंटिटी कहलाती थी। बट न्यू वर्जन में आप इसको भी Trim कर सकते हो, आपको स्पेशली इरेज करने की जरूरत नहीं है। दिखाता हूँ गाइस कैसे। तो नीचे अपने पास ऑप्शन आ रहा है क्रॉसिंग का। क्रॉसिंग में अगर हम जाते हैं तो आपको विंडो बनानी है, एक विंडो बनेगी, जो जो विंडो उस विंडो की जितनी भी आउटर बाउंड्री है, जिन जिन लाइंस को भी इंटरसेक्ट करेगी वो आराम से वहाँ पे Trim हो जाएगा। देखा आपने, ये चीज़ Trim हो गई। यहाँ से देखते हैं, दोबारा से क्रॉसिंग में जाते हैं, टी आर एंटर करते हैं, सी एंटर करते हैं, क्रॉसिंग में जाते हैं और देखते हैं इनको भी Trim कर दिया। तो हम ईजिली क्रॉसिंग में जाकर Trim कर सकते हैं। नेक्स्ट कमांड आती है मोड। अब मैं आपको बताना चाह रहा था स्टैंडर्ड वर्जन, जो पुराने वाला वर्जन था उसमें कैसे काम हो रहा था। तो टी आर एंटर करते हैं, मोड में जाते हैं। मोड में जाने का तो ऑप्शन है quick mode and standard mode. अभी आप क्विक मोड देख रहे थे अभी तक, स्टैंडर्ड मोड पे चलते हैं। अब क्या है गाइस, देखिए, अगर अब आप इसको Trim करेंगे ये चीज़ Trim हो रही है क्योंकि इससे इंटरसेक्ट हो रही है। आप पहले नीचे वाले को Trim कर दीजिए, अब देखेंगे ये Trim नहीं होगी। देख रहे हैं क्रॉसर के पास एक आपका नल का साइन आ रहा है, इसका मतलब ये Trim नहीं होगी, ये भी Trim नहीं होगी। बट क्विक मोड में ऐसा नहीं था, ये Trim हो रही थी। तो जिन लोगों को हैबिट है पुराने वर्जन पर काम करने की, वो इसको स्टैंडर्ड में कन्वर्ट करके भी कर सकते हैं। आइदर जो न्यू न्यू सीख रहे हैं वो डायरेक्ट क्विक मोड पे भी कर सकते हैं, और अगर पुराने वाले भी अपने आप को अपग्रेड करना चाहते हैं तो क्विक मोड पे आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इसको ऐसे करके Trim कर सकते हैं। मोड में जाइए, क्विक मोड पे जाइए, जिसको मर्जी Trim कीजिए, जिसको आप Trim करना चाहते हैं वो ईजी रिस्पेक्ट में आपके स्क्रीन पे Trim हो जाएगा। I hope guys आपको समझ आ रहा हो। अब बात करते हैं प्रोजेक्ट की। गाइस प्रोजेक्ट आपको मैं इस वीडियो में नहीं सिखाऊंगा। क्यों नहीं सिखाऊंगा? क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है ये बेसिकली जब हम थ्री डी पढ़ते हैं तो उसमें जब हमारे पास एक लाइन दूसरी लाइन के ऊपर प्रोजेक्ट हो रही होती है, उसके रिस्पेक्ट में कैसे Trim करना है वो आता है। थोड़ा सा एग्जाम्पल अगर आप चाहें तो मैं आपको दे सकता हूँ। सपोज करते हैं कि मैं थ्री डी में ले जाता हूँ अपनी स्क्रीन को। आप देखेंगे मैंने एक्स वाई और जेड की फॉर्म में मैं स्क्रीन को ले जा चुका हूँ यहाँ पे। और अगर मैं लाइन कमांड पे यहाँ जाता हूँ और मैं यहाँ से लाइन ड्रॉ करता हूँ इन जेड डायरेक्शन, तो ये जो लाइन है आप देख पाएंगे गाइस ये जेड डायरेक्शन में है, मेरे एक्स वाई प्लेन में नहीं है। ये मैं रोटेट कैसे कर रहा हूँ, बहुत आसान है। शिफ्ट दबाइए, स्क्रॉल दबाइए, माउस को घुमाइए, हो जाएगा। क्या करेंगे गाइस, शिफ्ट दबा के रखेंगे, स्क्रॉल को दबाएंगे और घुमाएंगे, वो आराम से ईजिली आपका थ्री डी में कन्वर्ट हो जाएगा। पहली वाली वीडियोस देखी हो तो शायद मैंने फर्स्ट या सेकंड वीडियो में बताया भी था कि कैसे हम लोग अपने थ्री डी में कन्वर्ट करते हैं चीज़ों को। तो अब यहाँ पे आ जाते हैं, वापस Trim में जाते हैं।
अब देखिए गाइस, अगर मैं इसको ट्रिम करता हूँ पूरी लाइन ट्रिम हो रही है, क्योंकि ये जेड एक्सिस में है, पूरी लाइन ट्रिम हो रही है। आप प्रोजेक्ट में जाइए, यहाँ से, यहाँ प्रोजेक्ट में जाने के बाद कर दीजिए व्यू। तो व्यू में आपको जो लाइन, जैसा आपको व्यू नजर आ रहा है ये पूरा एक्स वाई प्लेन मानता है। इसको ट्रिम कर रहा हूँ तो देखिए इसके रिस्पेक्ट में यहाँ तक ट्रिम हो रही है, यहाँ तक ट्रिम हो रही है, बट अगर मैं घुमा के देखूँ तो अब भी जेड एक्सिस ही है ये। जैसे जैसे व्यू में नजर आ रहा है वैसे वैसे आप उसको ट्रिम कर सकते हैं। बाकी पूरी कमांड के लिए तो हम लोग बाद में कंसिडर करेंगे इसको कि कैसे करना है। तो अभी के लिए प्रोजेक्ट में यही था। अब अगर आपको किसी लाइन को, पूरी लाइन को इरेज करना है, मैं वापस टू डी में आ जाता हूँ, यहाँ पे टॉप पे क्लिक करता हूँ, वापस टू डी में आ जाऊँगा। अब अगर मेरे को पूरी किसी लाइन को ट्रिम करना है, सपोज पूरे बॉक्स को ट्रिम करना है या इरेज करना है, तो उसके लिए मैं आर एंटर करूँगा। जैसे ही आर एंटर करूँगा मैं यहाँ से उसको ईजिली सबको सिलेक्ट करके ट्रिम कर सकता हूँ, मतलब इरेज भी हो सकता है। अंडू गाइस, इसमें अंडू अगर आप you enter करेंगे अंडू हो जाएगा, एक स्टेप वापस, एक स्टेप वापस आप कर सकते हैं, जितने मर्जी आप स्टेप में वापस अपने आप को ला सकते हैं। जब तक अंडू चल रहा है तब तक चलाइए, अगर आप करना चाहते हैं तो वापस मैं टॉप पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये था हमारा ट्रिम, ट्रिम के अंदर की सारी कमांड्स की ट्रिम पे काम कैसे होता है। अब बात करते हैं एक्सटेंड की। अब सपोज करते हैं मेरे पास ये दो वॉल्स हैं, मुझे इनको एक्सटेंड करना है। अच्छा, एक्सटेंड मिलता कहाँ पे है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऊपर देखेंगे आपको ये रहा ट्रिम के नीचे एक्सटेंड। एक्सटेंड मतलब एक लाइन को एक लिमिट तक एक्सटेंड कर देना। आप यहाँ से उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। आइदर आप ऊपर से मॉडिफाई बार में अगर जाते हैं, मेन्यू में मॉडिफाई में जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक्सटेंड मिलता है। ये रहा एक्सटेंड, अब यहाँ से भी आप क्लिक कर सकते हैं। आइदर इसका एलियास होता है ई एक्स एंटर, आप लोग जानते ही हैं। जैसे ही ई एक्स एंटर करेंगे वो एक्सटेंड करने के लिए कहेगा। आप पहले नॉर्मल एक्सटेंड देखिए, आप क्लिक करते हैं तो देखिए वो आगे तक एक्सटेंड हो रही है, क्योंकि उसको आगे अपना एक सपोर्ट मिल रहा है कहाँ तक उसे एक्सटेंड होना है। आप चाहे तो उनको ऐसे एक्सटेंड कर सकते हैं, राइट गाइस। अब कभी-कभी क्या होता है कि मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। अब मेरे को इन दो लाइंस को एक्सटेंड करना है यहाँ तक, मैं चाहता हूँ डायरेक्टली यहाँ तक एक्सटेंड हो जाए, बीच का ये जो हमारा ओपोजिशन आ रहा है ये हट जाए। डिलीट नहीं करूँगा गाइज। ई एक्स एंटर करते हैं, बाउंड्री एजेस पे जाते हैं और इसको बाउंड्री ले लेते हैं कि यहाँ तक मेरे को उसको एक्सटेंड करना है, और मैं एंटर कर देता हूँ। अब मैं लाइन को सिलेक्ट करूँगा तो डायरेक्ट वहाँ तक एक्सटेंड होंगी जहाँ तक आपने उनको बाउंड्री दे रखी होगी। समझ आ रहा है गाइज आप लोगों को? समझ आ गया होगा। अब ऐसे मैं एक्सटेंड में इधर जाता हूँ, एक्सटेंड में अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो देखेंगे नीचे तक एक्सटेंड हो रही है। मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ ये एक्सटेंड हो रही है, इस पर क्लिक कर रहा हूँ ये एक्सटेंड हो रही है। तो ईजी मेथड पे आप एक्सटेंड कर सकते हैं। सेम केस गाइज आपके पास क्रॉसिंग्स में आ जाता है। जैसे ही आप एक्सटेंड में जाते हैं, क्रॉसिंग में जाइए, क्रॉसिंग में जाने के बाद जहाँ जहाँ से आपकी विंडो जा रही है देख रहे हैं वो ऊपर दोनों लाइनों को वहाँ तक एक्सटेंड कर रहा है। जहाँ जहाँ से आपकी विंडो जाएगी आप उन्हें आराम से क्रॉसिंग से एक्सटेंड कर सकते हैं। समझ आ गया गाइज? इसमें भी होता है guys quick mode, standard mode. ये भी पहले वाले टाइम में क्या होता था, ई एक्स डबल एंटर करना पड़ता था, फिर वो क्या करता था पूरे ऑब्जेक्ट को एक ऑब्जेक्ट मान के एक्सटेंड करता था, या फिर सिंगल एंटर में पहले बाउंड्री एजेस सेलेक्ट करनी पड़ती थी। इन्होंने बाउंड्री एजेस को यहाँ पे मर्ज कर दिया है। आप ई एक्स एंटर कर आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मोड में जा सकते हैं वापस और स्टैंडर्ड वाले में भी जा सकते हैं। स्टैंडर्ड में जब आप चले जाएंगे तो क्या होगा, आपको बाउंड्री एजेस लेनी पड़ेंगी। जैसे ये मेरी बाउंड्री एज है, आ, ये मेरा सपोज करते हैं मैं बाउंड्री एज में जाता हूँ, ये मेरा बाउंड्री एज है, एंटर कर दिया। अब मैं इस लाइन को सिलेक्ट करूँगा तो बीच का कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन होगा वो उसको छोड़ देगा और सीधा अपनी लाइन को कहाँ तक ले आएगा, वहाँ तक ले आएगा जहाँ तक उसे सपोर्ट मिल रहा है। I hope guys आपको समझ आया हो। फिर से गाइज प्रोजेक्ट के लिए तो हम थ्री डी आगे वीडियोस को फॉलो करते रहिए, थ्री डी जब पढ़ेंगे तो उस केस में हम प्रोजेक्ट को कवर करेंगे। एज क्या होता है गाइज यहाँ पे देखते हैं। अब सपोज करते हैं कि हमारे पास एक लाइन है, यहाँ पे मैंने यहाँ से एक लाइन बनाई हुई है, ठीक। और मैं अब इस लाइन को क्या करना चाहता हूँ, सपोज करते हैं आ, मैं एक्सटेंड में जाता हूँ, यहाँ से मैं यहाँ पे एक्सटेंड में जाने के बाद मोड में जाके अगर मैं इसको स्टैंडर्ड मोड में ले लेता हूँ और वो कहता है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट में एंटर कर देते हैं और एज के अंदर जाते हैं और ऑप्शन आ रहा है एक्सटेंड और नो एक्सटेंड। इसका क्या मतलब है गाइस, अगर हम अभी कर देते हैं एक्सटेंड, एक्सटेंड करता हूँ तो देखिए मैं इस लाइन को आगे बढ़ा रहा हूँ तो ये लाइन अपने आप यहाँ तक एक्सटेंड हो रही है। क्यों एक्सटेंड हो रही है, ये मान रही है वो जो लाइन बनी हुई है वो एक्सटेंडेड लाइन है, इनविजिबल लाइन है, एक्सटेंडेड है इसलिए एक्सटेंड हो रही है। बट अगर मैं एज में जाके यहाँ पे इसको नो एक्सटेंड कर दूँ तो मेरी ये लाइन आगे एक्सटेंड नहीं होगी क्योंकि इसको आगे कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है। समझ आया गाइस? दोबारा देखिए, एज में जाइए, अगर एक्सटेंड खुला हुआ है तो जो भी लाइन अगर आगे नहीं भी बनी हुई है वो उसको भी मान रहा है कि यहाँ तक एक्सटेंड हो रही है, इसलिए वो वहाँ तक उसको एक्सटेंड कर पा रहा है। पर अब आप आगे देखेंगे तो एक्सटेंड नहीं कर पा रहा है क्योंकि आगे कोई भी सपोर्टिंग एज नहीं है। तो ये थी हमारे पास ट्रिम और एक्सटेंड। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ट्रिम और एक्सटेंड दोनों सिस्टर कंसर्न कमांड्स है गाइस। सिस्टर कंसर्न का मतलब है जब हम ट्रिम के अंदर हैं तो हम एक्सटेंड भी कर सकते हैं और जब हम एक्सटेंड के अंदर हैं तो हम ट्रिम भी कर सकते हैं। कैसे, आइए बताते हैं। तो जैसे आप ट्रिम के अंदर जाते हैं, आप पहले क्विक मोड में आ जाइए, यहाँ से मोड में जाइए, क्विक मोड में आ जाइए। अब अगर आपको किसी चीज़ को ट्रिम करना है, सपोज करना है कि अब हम ट्रिम में हैं और मैं इस लाइन को आगे एक्सटेंड करना चाहता हूँ इस एज तक, तो मैं शिफ्ट को दबा के रखूँगा और मैं जिस भी लाइन पे क्लिक करूँगा वो एक्सटेंड होगी। तो कहने का मतलब है कमांड है trim but working like an extend, extend की तरह वो वर्क कर रही है। और अगर आप उस शिफ्ट को छोड़ देते हैं तो वापस आप सर कैसे काम कर सकते हैं, आप वैसे काम कर सकते हैं ट्रिम की तरह। तो कहने का मतलब है ट्रिम में एक्सटेंड और एक्सटेंड में ट्रिम काम करता है। अगर इस केस को देखते हैं, मुझे को ट्रिम करना है, मैंने इसको इसको ट्रिम किया, इसको इसको ट्रिम किया, इसको इसको ट्रिम किया, नहीं करना था अंडू कर दिया तो आप अंडू से वापस ले आएंगे, इनको इनको ट्रिम करना है तो आप इन दोनों को ट्रिम कर सकते हैं। बट अगर आपको एक्सटेंड करना है इस लाइन को यहाँ तक, शिफ्ट दबा के रखिए, आप आगे एक्सटेंड कर सकते हैं जहाँ तक भी आप एक्सटेंड करना चाहते हैं। और ऐसे ही केस एक्सटेंड में भी होता है गाइस, ई एक्स एंटर में जाइए, ठीक है। उसके बाद अगर आपको देखिए, अगर मैं इन दोनों को ट्रिम करना चाहता हूँ, शिफ्ट दबा के रखूँगा, ये दोनों लाइन ट्रिम हो जाएगी, शिफ्ट दबा के रखूँगा दोनों लाइन ट्रिम हो जाएगी, शिफ्ट छोड़ दूंगा तो ये एक्सटेंड की तरह काम करेगी और शिफ्ट दबा लूँगा तो ट्रिम की तरह काम करेगी। तो I hope guys आपको समझ आ गया हो कि ट्रिम और एक्सटेंड पे कैसे काम किया जाता है। गाइस कोई भी डाउट होते हैं आप मेरे को व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो, आप कमेंट्स में दे सकते हो। आपका सपोर्ट करना ही बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आगे वीडियोस आ पाती हैं। And thanks for keep watching till thirteenth video. आप थर्टीन वीडियो तक पहुंचे हैं, इसका मतलब डेफिनेटली आप सीखना चाहते हैं। देखते रहिए लास्ट तक, कुछ असाइनमेंट्स दूंगा, बना के सबमिट कर दीजिएगा। I will give you the certification directly from Autodesk.
कुछ पैसा पे नहीं करना है गाइस, किसी को नहीं पे करना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास मैसेजेस आते हैं, सर एडवांस वीडियोस कब आएंगी? बी पेशेंस गाइस, धीरे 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 वीडियोस आएंगी, एक एक करके आएंगी। एक साथ नहीं डालना चाहता हूँ क्योंकि एक साथ डाल दूंगा आपको कुछ समझ नहीं आएगा। प्रैक्टिस करते रहिए, चलते रहिए, सब्सक्राइब करिए, इससे सपोर्ट मिलता है, और वीडियोस को लाइक करते हैं तो इससे मुझे सपोर्ट मिलता है। तो गाइस चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब।